नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। दोस्तों आइए देखते हैं CURRENT AFFAIRS का बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो प्रत्येक एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। एवं पहला प्रश्न यह है कि एस उन्नीकृष्णन नायर की नियुक्ति किस पद के लिए हाल ही में की गई है? ए इसरो के चेयरमैन, बी विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक, सी विस्तारा एयरलाइंस के मुख्य कार्यकारी अधिकारी या डी संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकवाद विरोधी समिति के अध्यक्ष। तो इसका आंसर हो जाएगा बी विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक के रूप में किसकी नियुक्ति हुई है? तो एस उन्नीकृष्णन नायर जी की। बाकी इसरो के चेयरमैन के रूप में एस सोमनाथ जी की नियुक्ति हुई है, यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण है एग्जाम की दृष्टि से। और विस्तारा एयरलाइंस के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में कौन नियुक्त हुए हैं? तो हुए हैं विनोद कन्नन जी। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकवाद विरोधी समिति के अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? यस तिरुमूर्ति। तो ये सभी चारों लोग एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की 14 फरवरी 2022 को इसरो ने P S L V C fifty two के माध्यम से किस उपग्रह को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया? A E O S zero four, B Spire satellite one, C I N S two T D या डी उपर्युक्त सभी। तो आंसर हो जाएगा डी उपर्युक्त सभी सैटेलाइट का प्रक्षेपण इसरो ने P S L V C fifty two के माध्यम से किया सफलतापूर्वक 14 फरवरी 2022 को। इसमें सबसे महत्वपूर्ण है अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट यानी कि E O S zero four. इसके माध्यम से देखिए कृषि, वन एवं बाढ़ इत्यादि का मानचित्रण करने में बहुत ही आसानी होगी। और ई ओ एस यानी कि अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जीरो फोर यह भारत का है। बाकी स्प्रेस स्पायर सैटेलाइट वन है देखिए कई देशों का है और ये सूर्य के आसपास का वातावरण का अध्ययन करेगा। और I N S two T D यह भी भारत का ही है। तो आंसर हो जाएगा डी उपर्युक्त सभी का प्रक्षेपण किया। सबसे महत्वपूर्ण है अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जीरो फोर, इसके माध्यम से कृषि, वन, बाढ़ इत्यादि का मानचित्रण करने में बहुत ही आसानी होगी। और कहाँ से किया गया? तो श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से प्रक्षेपित किया गया। यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यह है कि रतन टाटा जी को हाल ही में कौन सा सम्मान दिया गया? A order of dragon king, B Assam Vaibhav, C Ramanujan पुरस्कार या डी रॉयल गोल्ड मेडल। तो आंसर हो जाएगा बी असम वैभव सम्मान रतन टाटा जी को दिया है। किसने दिया है? असम की सरकार ने। बाकी ऑर्डर ऑफ ड्रैगन किंग ये देखिए भूटान ने दिया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। रामानुजम पुरस्कार 2021 का किसे दिया गया है? नीना गुप्ता जी को मैथमेटिक्स के क्षेत्र में, गणित के क्षेत्र में। और रॉयल गोल्ड मेडल ये भी 2021 का यूनाइटेड किंगडम यानी कि ब्रिटेन की सरकार ने दिया है किसे? बाल कृष्ण दोषी जी को। तो इन सभी चारों लोगों को याद रखना है, एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन यह है कि फरवरी 2022 से लोकसभा के चुनाव हेतु उम्मीदवारों के खर्च की सीमा कितनी निर्धारित की गई है? ए पंचानवे लाख, बी सत्तर लाख, सी चालीस लाख या डी अट्ठाईस लाख। तो आंसर हो जाएगा ए पंचानवे लाख खर्च की सीमा लोकसभा के चुनाव हेतु उम्मीदवारों के लिए निर्धारित की गई है। पहले यह सत्तर था, सत्तर से बढ़ा के पंचानवे किया गया है। और चालीस लाख देखिए विधानसभा के जो चुनाव लड़ते हैं उनके लिए अधिकतम सीमा है। पहले अट्ठाईस था, अट्ठाईस से बढ़ा के चालीस लाख किया गया है विधानसभा का चुनाव लड़ने हेतु उम्मीदवारों के लिए। और लोकसभा का जो चुनाव लड़ते हैं उनके लिए पंचानवे लाख खर्च की अधिकतम सीमा है। नेक्स्ट क्वेश्चन यह है कि लंदन स्थित द इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट यानी कि ई आई यू द्वारा जारी लोकतंत्र सूचकांक 2021 में भारत का स्थान कितना है? ए वन, बी छियालीस, सी एक सौ अंठावन या डी छप्पन। तो आंसर हो जाएगा छियालीस, फोर्टी सिक्स स्थान कि, कितना है, किसका है? लोकतंत्र सूचकांक 2021 में भारत का है। पहला स्थान किसका है? तो वो है नॉर्वे का। किसमें? लोकतंत्र सूचकांक 2021 में भारत का छियालीस है भारत का। और 158 को हटा के यहाँ पे लिख दीजिए एक सौ सड़सठ, यानी कि अंतिम स्थान किसका है? तो अफगानिस्तान का है। इन सभी को याद रखना है। बाकी छप्पनवा स्थान भारत का किस रैंकिंग में है? तो वो रैंकिंग है, वो रैंकिंग है विश्व प्रतिभा रैंकिंग, विश्व प्रतिभा रैंकिंग में भारत का स्थान कितना है? छप्पन है। और विश्व प्रतिभा रैंकिंग में पहला स्थान विश्व में किस देश का है? यह भी बहुत महत्वपूर्ण है, तो देश है स्विट्जरलैंड। इन सभी को ध्यान में रखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यह है कि भारत और ओमान के बीच संयुक्त युद्ध अभ्यास फरवरी 2022 में जोधपुर में किस नाम से किया गया? बहुत ही महत्वपूर्ण है कि जोधपुर में हुआ है। ए कोंकण शक्ति, बी युद्ध अभ्यास, सी ईस्टर्न ब्रिज सिक्स या डी दोस्ती। तो भारत और ओमान के बीच संयुक्त युद्ध अभ्यास जोधपुर में किया गया, इसका नाम है सी ईस्टर्न ब्रिज सिक्स नाम से हुआ। जगह भी बहुत ही महत्वपूर्ण है जोधपुर। बाकी कोंकण शक्ति कहाँ पे हुआ है? तो देखिए इंडिया एवं यूनाइटेड किंगडम के बीच में हुआ है, अरब सागर में हुआ है। बहुत ही महत्वपूर्ण। युद्ध अभ्यास, युद्ध अभ्यास देखिए ये हुआ है इंडिया और यूएसए के बीच में, कहाँ पे? तो अलास्का में हुआ है। जगह भी महत्वपूर्ण है। ईस्टर्न ब्रिज भारत और ओमान के बीच जोधपुर में, और दोस्ती ये देखिए हुआ है तीन देशों के बीच में, इंडिया, श्रीलंका एवं मालदीव के बीच में। कहाँ पे हुआ है? मालदीव में ही हुआ है, तो इनको भी ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब यह है कि आ, जम्मू कश्मीर की सादिया तारिक, सादिया तारिक हाल ही में क्यों चर्चा में थी? A BBC sport personality of the year 2021 चुनी गई, B Moscow wushu star championship में स्वर्ण पदक जीता, सी वर्ल्ड एथलीट द्वारा वुमेन ऑफ द ईयर 2021 चुनी गई, या डी रामानुजम पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया। तो आंसर हो जाएगा B Moscow wushu star championship में स्वर्ण पदक जीता है जम्मू कश्मीर की सादिया तारिक ने। बाकी BBC sport personality of the year 2021 कौन चुनी गई हैं? तो चुनी गई हैं एम्मा राडुकानू। एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। वर्ल्ड एथलीट द्वारा वुमेन ऑफ द ईयर 2021 अंजू बॉबी जॉर्ज, भारत की अंजू बॉबी जॉर्ज चुनी गई हैं। यह भी महत्वपूर्ण है। रामानुजम, रामानुजम पुरस्कार 2021 जानते हैं हम नीना गुप्ता जी को मैथमेटिक्स के क्षेत्र में दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यह है कि mobile world congress mobile world congress 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? A Barcelona Spain, B Rome Italy, C Bali Indonesia या डी भारत। तो आंसर हो जाएगा इसका, आंसर हो जाएगा ए बार्सिलोना स्पेन में हुआ मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2022 का आयोजन। बाकी रोम इटली, बाली इंडोनेशिया एवं भारत ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण एग्जाम की दृष्टि से, क्योंकि देखिए रोम इटली में जी ट्वेंटी देशों का सम्मेलन हुआ था 2021 में, और बाली इंडोनेशिया में जी ट्वेंटी देशों का ही सम्मेलन होगा 2022 में अक्टूबर नवंबर में, और भारत में जी ट्वेंटी देशों का ही सम्मेलन 2023 में होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये सभी तथ्य। नेक्स्ट क्वेश्चन अब यह है कि शशि थरूर की हाल ही में प्रकाशित पुस्तक कौन सी है? A the struggle for India's soul, B sunrise over Ayodhya, C Bose the untold story of an inconvenient nationalist या D the climate of history in a planetary age. तो इसका आंसर हो जाएगा the struggle for India's soul, Shashi Tharoor ji की बहुत ही महत्वपूर्ण किताब है। बाकी सनराइज ओवर अयोध्या, ये देखिए सलमान खुर्शीद की किताब है, बहुत चर्चा में थी, तो यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। बाकी C Bose the untold story of an inconvenient nationalist, ये देखिए किताब है चंद्रचूड़ घोष की, चंद्रचूड़ घोष जी की किताब है Bose the untold story of inconvenient nationalist. बाकी the climate of history in a planetary age, एक किताब है बहुत ही महत्वपूर्ण दीपेश चक्रवर्ती की, दीपेश चक्रवर्ती जी की किताब है। इस प्रकार ये चारों किताबें बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट प्रश्न यह है कि 4 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? विश्व आर्द्रभूमि दिवस, बी अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस, सी राष्ट्रीय महिला दिवस या डी राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। तो आंसर हो जाएगा 4 फरवरी 2022 को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस, अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस। बाकी विश्व आर्द्रभूमि दिवस कब मनाया गया? 2 फरवरी को मनाया गया। राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया गया? तो ये देखिए तेरह फरवरी को मनाया गया और राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया गया। इस प्रकार ये चारों सबसे महत्वपूर्ण देखिए 4 फरवरी 2022 को अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस मनाया गया, प्लस एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिवस मनाया गया विश्व कैंसर दिवस, विश्व कैंसर दिवस मनाया गया। यह भी बहुत महत्वपूर्ण है 4 फरवरी 2022 को ही। तो आज इतना ही दोस्तों, मिलते हैं जल्द ही अगले वीडियो में। तब तक वीडियो को अंत तक देखने के लिए लाइक शेयर कमेंट एवं सब्सक्राइब करने के लिए आपका प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।